हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे electron filling in orbitals, मतलब कि अलग अलग एलिमेंट्स में हम इलेक्ट्रॉन को भरना सीखेंगे। तो पीरियोडिक टेबल आपने सुना ही होगा, तो उसका पहला एलिमेंट है हाइड्रोजन। ठीक, मैं डायरेक्ट आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको अगले पिछले अपने सारे वीडियो में बताया कि electrons को कैसे भरते हैं। मैंने आपको ये भी याद बताया था कि आप एटॉमिक नंबर याद कर लें एक से बीस तक, उतना भी बहुत है, नहीं भी याद करेंगे तो मैं यहाँ लिख ही रहा हूँ। तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या है? वन। ठीक, ये वन क्या है? एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर। ठीक, समझ में आया? ये मेटल है हाइड्रोजन। ठीक, अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ना। तो मैंने क्या बताया था कि जो एटॉमिक नंबर होता है वही इतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब इस हाइड्रोजन में एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब हमें एक ही इलेक्ट्रॉन भरना है। तो अब ऐसे समझिए कि मान लीजिए ये नाभिक है हाइड्रोजन का, ऐसा मान लेते हैं, और इसके ये कोश है, तो इसका कोश तो है लेकिन इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है। एक ही इलेक्ट्रॉन कहाँ भर देंगे? याद है ये कौन सा था? यहाँ एन, इस एन की वैल्यू कितनी है? वन है, और इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये एस कोश है, एस से ही स्टार्ट होता है। याद है मैंने बताया था s p d f, क्योंकि एस की एनर्जी सबसे कम होती है, सभी में होता है, सारे कोशों में एस होता है, तो ये एस के लिए है। और भरना कितना है? एक ही इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब क्या हुआ समझिए, ये वन हो गया, ये एस कक्षक हो गया, इसमें हमें एक ही इलेक्ट्रॉन भरना है, इसका मतलब ये हो गया। तो हम इसको लिखेंगे कैसे? तो सबसे पहले मैंने आपको याद है उसमें लिख के बताया था एन, एन लिखते हैं, फिर एल लिखते हैं, फिर इलेक्ट्रॉन लिखते हैं। समझ में आया? तो एन, एन की वैल्यू कितनी है? वन, और एल की वैल्यू इसमें कितनी है? जीरो है। लेकिन यहाँ मतलब लिखने का ढंग क्या है कि जो ये नंबर ये है s p d f, ये उपकोश है, ठीक, इन सेल्स की फॉर्म में लिखेंगे। तो ये वन एस और इलेक्ट्रॉन कितने भरे हमने, हाइड्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन है? एक, तो वन एस वन। तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या हुआ हाइड्रोजन का? One S one. अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, हीलियम में देखते हैं। हीलियम, हीलियम का एटॉमिक नंबर क्या है? टू। ठीक, इसमें दो ही इलेक्ट्रॉन है, इसके भी दो ही इलेक्ट्रॉन कहाँ आ जाएंगे? इसी, क्योंकि एक एस उपकोश है पहले, मतलब ये पहला कोश है, ठीक, पहली सेल है, और इसमें एक ही ये उपकोश है, और इसमें हम दो इलेक्ट्रॉन, मैंने आपको बताया था कि एक कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं हम लोग, हाइड्रोजन में एक भरा, तो अभी फिर जब हीलियम की बात करें दो इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, तो हम दो तो भर ही सकते हैं ना। तो इसका क्या हो जाएगा? One S two. यहाँ पे ये भी करके दिखा देता हूं, यहाँ पे हमने एक भरा और यहाँ पे हम दो भर रहे हैं। ठीक, तीसरा देखते हैं, थोड़ा मैं आपको बताता हूं। और तीसरा देखते हैं, तीसरा है लिथियम। अब लिथियम में तीन इलेक्ट्रॉन है, ठीक, तो पहला कोष तो भर जाएगा क्योंकि पहले कोष में एक एस ही है, ठीक। मैं आपको एक अच्छा सा बना के दिखाता हूँ। पहला तो एस का ही है, ये हो गया हमारा नाभिक, ठीक, पहला तो एस का ही है। तो अब तीन इलेक्ट्रॉन है तो दो तो हम इसमें भर देंगे। अब हमें आगे और बढ़ना पड़ेगा, तो इसमें मैंने क्या कहा था, इसमें एस वाला होगा और पी वाले होंगे। याद है आपको, पिछला वीडियो आप देखिए जरूर, तभी आपको ये समझ में आएगा, वरना आपको समझ में नहीं आएगा। और अगर ऐसा है आपने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखे तो मैं उसके डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, तो आप देख लेना। तो ठीक, तो मैंने क्या बताया था, दूसरे कोश में एक एस के होते हैं और एक पी के होते हैं उपकोष, ठीक। अब हमारे पास है कितने, तीन इलेक्ट्रॉन है, दो तो मैंने इसमें भर दिए, अगला मैं इसमें भर दूंगा। तो अब क्या बना, पहले वाले कोश के लिए तो हो गया वन एस टू हो गया ना, एन की वैल्यू वन, पहला कोश है, एस है, इस एस में भर रहे हैं और दो इलेक्ट्रॉन भर रहे हैं, तो वन एस टू पहला लिखेंगे। अभी भी हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन बचा, याद रखना, ठीक। वो इलेक्ट्रॉन हमने कहाँ भरा, ध्यान से देखिए, दूसरे कोश में, यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, दो, और एस में भरा कितना भरा, एक भरा, तो one s two, two s one. और कैसे लिख सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, इसको लिख सकते हैं ऐसे और ऐसे, या फिर इसकी जगह क्या लिख सकते हैं हम, हीलियम लिख सकते हैं डायरेक्ट। और इसको लिखने का ढंग ऐसा होता है, क्योंकि हीलियम में भी दो ही इलेक्ट्रॉन है ना, भर गए, तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ये समझ के रखना आप लोग। तो ये दोनों ही सही है, आप चाहे ऐसा लिख ले, क्योंकि तीन ही इलेक्ट्रॉन है यार, जाहिर सी बात है तीन ही है तो तीन ही भरेंगे हम। इनमें से दो तो भर दिए मैंने एक, एक कोश में, एक कक्षक में, सॉरी एक कक्षक में मैंने भर दिए, तो ये हीलियम वाला है, देखिए हीलियम का सेम टू सेम है, तो मैंने ऐसा भर दिया। अगला देखते हैं, आपको और क्लियर होगा, ठीक। तो चौथा क्या है, बेरिलियम। अब बेरिलियम में और इलेक्ट्रॉन बढ़े, चार भरे, तो जैसा कि इसमें देखिए पहले तो हम दो भरेंगे क्योंकि इसमें अभी इनकी वैल्यू वन है, एस में भरे और दो इलेक्ट्रॉन भरा हमने, ठीक। अभी भी हमारे पास दो बचे हैं, अब वो दूसरे कहाँ भरेंगे, तो मैंने क्या कहा आपको, दूसरे कोश में आएंगे। अब दूसरे कोश में भी मैंने क्या कहा था, इलेक्ट्रॉनों को Afbau के अकॉर्डिंग कैसे भरेंगे, Afbau के अकॉर्डिंग हम जिनकी एनर्जी कम है, जिस सेल की, जिस उपकोष की एनर्जी कम है, हम उसमें भरेंगे। तो अब देखिए टू, ये क्या है, ये टू एस है, ये टू पी है, तो कंपेयर करते हैं टू एस और टू पी में किसकी एनर्जी कम है, तो मैंने आपको बताया था एन प्लस एल रूल लगाना, तो इसमें टू प्लस जीरो, इसमें टू प्लस वन, इसका आ गया टू, इसका आ गया थ्री, तो इसकी एनर्जी ज्यादा है तो हम इलेक्ट्रॉन पहले इसमें भरेंगे, यानी टू एस में इलेक्ट्रॉन को भरना है, ठीक। आप ये डाउट आ सकता है आपको कि सर इसमें तो ठीक है, एक ही उपकोष था, आपने इसमें दोनों भर दिए, अब इसमें तो दो है, हम इधर से क्यों नहीं चालू कर सकते। तो मैंने आपको बताया हुआ है कि जब ऐसी सिचुएशन आए कि किसमें इलेक्ट्रॉन भरना है, अब है तो दोनों एक ही कोश के हैं कि नहीं, ये देखिए दोनों एक ही कोश के हैं, तो हमें इलेक्ट्रॉन अगर जब भरना है तो हम किसमें भरेंगे, जिसकी इन दोनों में से जिसकी एनर्जी कम हो। तो हमने एनर्जी निकाली, एनर्जी निकाली ना एन प्लस एल रूल से, तो किसकी कितनी आई, टू आई टू एस की और टू पी की थ्री आई। तो एनर्जी लेवल टू पी का ज्यादा है, तो जिसकी एनर्जी लेवल ज्यादा है उसमें हम इलेक्ट्रॉन नहीं भरते, याद रखना, सुनने में गलती मत करना भाई, बहरे बहरे मत हो गए हो। तो जिसकी एनर्जी कम हो गई हम उसी में इलेक्ट्रॉन भरेंगे। तो अब, अब क्या लिखेंगे इसका, वन एस, देखिए पहले कोश में तो एस में दो तो भर दिए हमने, ठीक, और अभी भी हमारे पास दो बचे हैं, तो दूसरा कहाँ भरेंगे हम, यहीं पे भरेंगे, क्योंकि मैंने क्या कहा था कि पहले एक कक्षक को पूरा भरना होता है, उसके बाद आगे वाले कक्षक में जाते हैं, ठीक। अगर जब हम पी अभी आएगा आगे तो हम पहले पी को भरेंगे। अब देखिए, बस देखते रहिए कि समझ में आया ना, एक कक्षक को ही पहले पूरा भरा, तो ये कक्षक कौन सा है, एन की वैल्यू इसमें टू है, एस में भरा और कितना भरा, दो भरा, ऐसे लिख दिया। अब जब इसको, अब इसको और कैसे लिख सकते हैं, हीलियम लिख सकते हैं और ऐसे लिख सकते हैं, ठीक। समझ में आया क्या, पल्ले पड़ा ना रे बाबू। तो भाऊ लोग वीडियो ज्यादा लंबी ना हो जाए इसके लिए मैंने डायरेक्ट बना दी है, आप देखिए। अब हम स्टार्ट करते हैं, कहाँ पे थे, बोरोन पे। बोरोन में कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच, पांच है ना, तो दो तो हीलियम के भर दिए, याद है हीलियम मतलब ये भरे हमने ये, तो वन एस टू ही है ये, समझ लीजिए, ये, ये लिखा है इसका मतलब वन एस टू ही है। तो मैंने क्या कहा, वन एस टू में भरेंगे, फिर टू एस टू में भरेंगे, ठीक, फिर टू पी वन में आएंगे। अब आपको मैं अगर ड्राइंग दिखा दूं तो आपको शायद ज्यादा अच्छे से समझ में आएगी। तो देखिए हम बोरोन की बात करें, पांच इलेक्ट्रॉन है इसमें, तो मैंने क्या कहा, सबसे पहले नाभिक के पास वाले कोष से स्टार्ट करना, तो इसके एन की वैल्यू कितनी है, वन। तो जब बोरोन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो वन एस, क्योंकि हम एस में भरेंगे, दो इले-, पहले ऐसे भरेंगे फिर ऐसे, तो दोनों इलेक्ट्रॉन भर दिए, वन एस टू। अभी भी इसके, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है, पांच हैं, इसके पास पांच इलेक्ट्रॉन हैं और हमने दो ही भरे, तो हम अगले कोष में जाएंगे। अगले कोष में भी इन दोनों में से हम किसे पहले भरेंगे, जिसकी एनर्जी कम हो, तो हमने इसमें भरा, फिर दूसरा भी इसी में भर दिए, तो टू एस टू लिखेंगे। तीसरे में अब, अब देखिए, अब अभी भी हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन बचा है, तो अब हम इसमें आएंगे, हमने इसमें भर दिया, तो क्या हो गया, टू में ही देखिए एन की वैल्यू इधर टू ही है, तो टू में गए, पी में भरा और कितना भरा, एक, हो गया इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। इतना इजी है यार, कमाल करते हो तुम लोग। अब इसको चाहो तो ये जैसा बॉक्स मैंने बनाया है वो आप इधर भी बना दो, तो सेम ही है, उसका कोई मीनिंग नहीं है उतना, ठीक। ये हो गया बॉक्स बन गया ना, समझ में आया। तो अब आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ना, क्योंकि मैं पूरा तो बता नहीं सकता, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, फिर मजा नहीं आएगा। तो जैसे जैसे आप आगे जाएंगे ना, तो इसके बाद वाला इलेक्ट्रॉन क्या होगा, इसके बाद एक ही इलेक्ट्रॉन बढ़ना है तो हम इसमें भर देंगे, उसके बाद फिर एक इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा तो हम इसमें भरेंगे, तो इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा मतलब अलग अलग एलिमेंट आएंगे। ये इसकी मतलब अभी बोरॉन था, फिर बोरॉन के बाद नाइट्रोजन आएगा, फिर नाइट्रोजन के लिए इतना रहेगा, ऑक्सीजन के लिए इतना रहेगा, फिर जब ऑक्सीजन के बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक, फ्लोरीन वगैरह में, तो हमें इलेक्ट्रॉन ऐसे भरने की जरूरत पड़ सकती है। तो पहले इनमें बचाएंगे, जब ये सब भी भर जाएंगे ना, तो नया कोष बनाना, एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री, उसमें क्या क्या आएंगे, एस आएंगे, पी आएंगे और डी भी आ जाएगा भाई लोग। तो इसमें से सबसे पहले किसे भरेंगे, इसको भरेंगे, फिर इसको भरेंगे, फिर इसको भरेंगे। वो अकॉर्डिंग देख लेना, एनर्जी लेवल सब देख लेना, तो आपको इतना तो इजीली बन जाएगा आपसे। मतलब अगर जब आप आगे बढ़ेंगे ना, तो आगे बढ़ेंगे तो मान लीजिए जैसे बाईसवें का बनाते हैं, तो बाईसवां एलिमेंट कौन सा है, टिटेनियम। तो टिटेनियम के लिए क्या बनेगा, टिटेनियम के लिए मान लीजिए मैं आपको बना के दिखा रहा हूं डायरेक्ट, तो आपको सही सही लगेगा। टिटेनियम के लिए, तो टिटेनियम के लिए क्या बनेगा, यहाँ पे हम क्या ले लेंगे बताइए, तो आर्गन ले लेंगे, ठीक, और ये थ्री डी टू हो जाएगा और फोर एस टू हो जाएगा। याद है ना, थ्री डी और फोर एस में किसमें पहले भरेंगे भाई, फोर एस में भरेंगे, क्योंकि इसमें four S four plus zero है, एन प्लस एल की वैल्यू, और इसमें कितनी है, थ्री प्लस टू है, फाइव एंड फोर है, मतलब एनर्जी लेवल इसकी ज्यादा है, तो हम पहले इसमें इलेक्ट्रॉन भरेंगे, ये याद रखना, ठीक है, पल्ले पड़ा। तो इतना तो आप कर लोगे, मुझे मालूम है, आपको बाईस तेईस तक कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपको दिक्कत आएगी पता है कहाँ, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में दिक्कत आएगी। तो ट्वेंटी फोर वाला एलिमेंट कौन सा है, वो है क्रोमियम। अब दिक्कत क्या आएगी पता है, आप जैसे भर रहे हैं ना, ये आर्गन तो आप समझ जाएंगे ना, एक आर्गन एलिमेंट है, उसका मैं इलेक्ट्रॉनिक, ये बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए मैंने शॉर्ट लिख दिया। आप ऐसा लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बल्कि ऐसा ही लिखो यार, थोड़ा बहुत याद कर लोगे चलेगा, है वही चीज। मतलब मैं, अब मैं आर्गन को मान लो जैसा ओपन करके इसका पूरा लिख दूं, फिर वही चीज यहाँ लिख दूं, इसलिए मैंने शॉर्ट कर दिया। थोड़ा इंटेलिजेंट बनोगे तो अच्छा रहेगा ना आपके लिए। तो मैंने क्या बताया, कहाँ दिक्कत है क्रोमियम वाले में। तो क्रोमियम में दिक्कत क्या है, स्टार्टिंग तो ऐसा ही है, आर्गन ही रखना है हमें इधर, आर्गन रखेंगे, फिर दिक्कत कहाँ है पता है, थ्री डी आएगी, फोर एस आएगी। तो मैंने जैसे आपको कहा कि पहले इलेक्ट्रॉन किसमें भरने हैं, फोर एस में भरने हैं, तो आप बोलोगे हाँ सर भाई एन प्लस एल की वैल्यू तो इधर ही ज्यादा है, मतलब सॉरी एन प्लस एल की वैल्यू इसकी ज्यादा है, इसकी फाइव है, इसकी फाइव है, इसकी फोर है, तो अकॉर्डिंग टू आपके अनुसार, आपके अनुसार नहीं बुक के अनुसार, इसमें पहले इलेक्ट्रॉन भर देंगे। तो क्रोमियम में है तो चौबीस, ठीक, और हमारे पास कितने बचे हैं, हमारे पास छह और बचे हैं, ठीक, क्योंकि अट्ठारह तो इसमें आ गए, अट्ठारह तो इसी ने कवर कर ली, हमारे पास अभी भी कितने बचे हैं, छह बचे हैं। तो अब आप सीधे सीधे बोलोगे सर दो इसमें भर दो और चार इसमें भर दो, तो कैसा बन जाएगा। देखिए ये तो एकदम सिंपल है, ये तो आप कर लेना, मेन दिक्कत यहीं पे है जब आप करेंगे तो मैं, मेरे हिसाब मैंने आपको कैसा बताया था, एन प्लस एल रूल देखिए उसके अकॉर्डिंग, ठीक। अब आप कहेंगे कि sir N plus L rule, N plus L, L के अकॉर्डिंग हम इस इलेक्ट्रॉन किस में भरेंगे सबसे पहले, जिसकी एनर्जी कम है, एनर्जी किसकी कम है, फोर एस की। तो आप हमारे, आपने जैसा बताया उसके हिसाब से तो हम पहले इसमें दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे, फिर इसमें एक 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 ऐसा भर देंगे। तो भैया ये पता है, देखो आप जो जितना आपने अभी तक पढ़ा है एन प्लस एल के अकॉर्डिंग कि भाई जिसकी इसके अनुसार जिसकी एनर्जी लेवल कम आएगी तो उसमें ही इलेक्ट्रॉन भरना है। तो आप, मैंने आपको जैसा बताया था कि फोर एस की एनर्जी कम है, थ्री डी की ज्यादा है, तो हम इलेक्ट्रॉन इसमें इलेक्ट्रॉन भरेंगे, उस सबके अकॉर्डिंग तो यही सही है और ये उसके अकॉर्डिंग सही है, ठीक। लेकिन असलियत क्या है पता है, ये गलत है।
समझ में आया? ये गलत है। अब वो आप एक बार विचार करिए, आप अपने से ही सोचिए इसमें गलत क्या है, क्योंकि मैंने आपको रूल तो सारे बताए, रूल ही फॉलो हो रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मैं आपको हिंट भी दे देता हूँ रूल कहाँ पे फॉलो हो रहा है। आप Afbau, पाउली, हुंड, इन तीनों को रूल को एक बार अच्छे से स्टडी करिए, आप समझ जाएंगे कि क्या इसमें घोला घापला है, क्या घोल घपला किया है, लेकिन है तो ये गलत ही। तो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। तो तब तक के लिए बने रहिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको लगता है कि ये जानकारी के लिए अच्छा है, तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों को शेयर करिए और लाइक जरूर करिए। So thank you for watching, bye.